गुड मॉनिंग कीट्स, हावारी ओलार, तुड़े वी वी लण नुत्तन अबेनव हिंदी प्रवेशी का पार्ट वन, आज हम सिखेंगे हिंदी विशे, बच्चों आपको पता है, जो हिंदी विशे है, वो हमारा नेशनल लेंग्वेज यानि की हमारी राष्ट्रे भसा है, और आप जैसे गुजराती में कखग सिखते हो, तो और अंग्रेजी में ABCD सिखते हो, इसी तरह आज हम हिंदी में वरण माला सिखेंगे, चलो बच्चों, देखो आपने जब अंग्रेजी स्टार्ट किया था, तो उसमें हमने आलफाबेट सिखे देना, ABCD, उसी तरह जब ह हम गुजराती सिखते हैं, तो उसमें भी कखग सिखते हैं, तो उसी तरह से यह है हिंदी की वरण माला, यानि उसे भी इंग्लिस में आलफाबेट कहते हैं, ओके, चलो हिंदी की जो वरण माला है, उसमें पहले हम स्वर सिखेंगे, तो उसे कहते हैं, वावेल्स, चलो कितन स्वर है देखे एक दो तीन चार पात छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा स्वर आते हैं चलो उसमें सबसे पहला स्वर है अ उसे कहते हैं इंग्लिस में हम उसे बोलते हैं A, फिर A, उसे इंग्लिस में डबल A लिखते हैं, E, यानि कि I, फिर E, उसे डबल E, ऐसे लिखते हैं, U, ऐसे U लिखते हैं, U, यानि कि जो अंग्रेजी में हमें लिखना है, तो डबल O लिखते हैं, RU, यहाँ पे दिया नहीं है, पर हम ए यानि ए लिखेंगे, ए यानि ए आई, ओ यानि ओ, अउ, ए यू, अम, ए एम, अथवा तो ए एन, अह, ए एच, ए यह हुआ स्वर का परीचाए, अब हम सीखेंगे उसके वियनजन, तो चलो वियनजन देखते हैं चलो, वियनजन, उसे कहते हैं कॉंसेनेंट, क, तो उसको हम अंग्रेजी में के ए, इस तरह से लिख सकते हैं अब मैं दोनों पढ़ूंगी, बार-बार मैं आपको बोलूंगी नहीं, इसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, पर आप लोग समझना ख, K-H-A, ग, G-A, ग, G-H-A, च, C-H-A, छ, C-H-A, ज, J-A, ज, J-H-A, ट, T-A, ठ, T-H-A, ड, D-A, ध, D-H-A, अन, N-A, त, T-A, थ, T-H-A, द, D-A, ध, D-H-A, न, N-A, प, P-A, फ, F-A, ब, B-A, भ, B-H-A, म, M-A, य, Y-A, र, R-A, ल, L-A, व, V-A, श, S-H-A, श, S-H-A, स, S-A, ह, H-A, क्ष, K-S-H-A, ग, G-N-A, ट, T-A, A, ओके, तो यह थे उसकी वरणमाला के व्यंजन, अब हम क कैसे लिखते हैं, उसका प्रथम अक्सर हम देखेंगे, चलो बच्चों, हमने व्यंजन देखें, तो हमें यहाँ पे व्यंजन अब कैसे लिखने हैं, वो देखना है, तो सुरुवात होती है, प्रथम लेटर, उसका प्रथम अक्सर जो है क, वहाँ से, चलो, तो सबसे पहले पढ़ो और लिखो, read and write, देखो, यह किसका पिच्चर है, कमल, तो क से होता है कमल, क से कमल, तो उसमें हम अंगरेजी में के ए लिख सकते हैं, फिर यहाँ जो लेटर है, वो क है, अब यहाँ पे कमल, फिर यहाँ पे आपको फिर से repeat करना है, क लिख कर complete करना है, जैसे मैं यहाँ पे लिखती हूँ, देखो, कमल का क, इस तरह से, यह लेटर हुआ, complete, कमल को इंगलिस में lotus कहते हैं, चलो, अब दूसरी activity है, क पहचान कर circle बनाओ, ओके, तो यहाँ पे जो line दी है, उसमें से ऐसा कर आपको पहले पहचानना है, तो देखो, फर्स्ट यह रहा कर, तो हम इस पे ऐसे circle बनाएंगे, चलो, अब दूसरा यह रहा, तो हम इस पे circle बनाएंगे, चलो, तीसरा यहाँ पे नहीं है, चलो, अब चोथा यह रहा, तो इस तरह से circle बनाओ, चलो, हो गया complete, तो इस तरह से आपको भी आपकी book में circle बनाके कर करने है, चलो, अब देखो, आगे, पढ़ो, यानि रील, वरण में रंग बरो, यानि color the later, ओके, देखो, यहाँ पे आपको कर जो दिया है, उसकी जो line है, बीच वाली, वो blank है, यानि उसमें आपक जो मन पसंद आपका color है, वो feel करना है, ओके, जानती से आराम से इसमें भरना, चलो, अब देखो, बिंदूओ को मिलाओ, यह बिंदूओ, इस तरह से यहाँ पे 1 लिखा है, तो हमें पहले 1 जो arrow है, वहाँ पे जाना है, फिर 1 के बाद क्या आता है, 2, तो हम 2 की तरफ जाए जाएंगे, ओके, चलो, यह 2 का number complete हुआ, अब 2 after 3, तो हम इस तरह से इस तरह मूड जाएंगे, चलो, यह पुरा color बना, पर उसमें हिंदी में हमें उपर line लगानी पड़ती है, इस तरह से, line खीच कर, यह पुरा हमारा letter हुआ, कल, चलो, अब देखो, यहाँ पे पढ़ो औ इस तरह से गूंट कर, complete करना है, dark बनाना है, ओके, तो आप यह इस तरह से dark बनाना को, और बोलोगे साथ में को, ओके, चलो, तो मैं आपको एक बार फिर से यहाँ पे लिखके दिखाती हूँ, यह हुआ, हमारा letter को, चलो, अब आपको यह जो निए नीचे दिख्तस्ताने यानि खाली जगह है, उसमें भी लिखना होगा, क क क से सुरू होने वाले चित्रों से जोडो, join क with the picture which beginning with the letter क, देखो बच्चों, यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे हम गुजराती में करते थे ना विशे में, क जो है, वो बीच में लिखा है, अब गालटी में, यहाँ पे सब पिच्चर दिए है, उसमें पिच्चर के नाम लिखे हुए है, साथ में, तो कुन सा पिच्चर कर, later से सुरू होता है, वो देखना है, जैसे ये क से सुरू होगा, कमल, तो हम इस पिच्चर को इस तरह से joint करेंगे, उसी तरह से, यहाँ देखो, तो टोपी तो ये टोटा से सुरू होता है तो ये नहीं आएगा कंगी यानि कसे सुरू हुआ तो हम इस तरसी से जोइंट करेंगे कछुआ तो जोइंट करो इसे चलो बैट वो नहीं आएगा गैंद वो भी नहीं आएगा करेला हां तो वो भी कसे सुरू होता है आपको जोइ में आ गया इस तरह से यह activity करनी है अब next देखो क के नीचे रेखा खीचो यानि कि underline क आपको क्या करना है यहाँ पर जो सब्द दिये है उसमें से ऐसे क देखकर उसकी नीचे ऐसे line करनी है देखो मैंने लगा यह line धोल क तो देखो यह करहा बकरी तो उसमें कर यह रहा कमारा तो यह रहा को सड़ को तो यह को रहा कालो तो यह रहा को इसमें क्या करना है बच्चो देखो यह जो बॉक्स है न फर्स्ट बॉक्स तो उसमें जैसे को आपको दिखाई दे उसमें आपको क्रोस नहीं करना बाकी के जो लेटर है उसमें आपको क्रोस लगाना है तो देखो यह का है तो इसमें हम क्रॉस नहीं करेंगे चलो यह रा है तो हम उस पे क्रॉस करेंगे इस तरह से फिर का तो नहीं करना है व तो हमें उस पे क्रॉस करना है उसी तरह से यह ता अलग लेटर है न का से तो उसमें हमें क्रॉस करना है हम अंग्रेजी में सीखते थे ना फिर पहले different letter पे cross करना उसी तरह से क, फिर ये च, तो इसमें cross करो, ख, इसमें cross कर दो, चलो अब भ, फिर ख, तो इसमें भ, इसमें, तो इस तरह से आपको work करना होगा, ओके, चलो अब नीचे next देखो, पढ़ो और लिखो, read and write, देखो, कौसे अलग-अलग शब्द बनते हैं जैसे कौसे कभूतर कौसे कलस कौसे कलम कौसे कचुआ तो हमें यहाँ पे नाम दिये है तो वहाँ नाम हमें लिखने है जैसे पूरे नाम नहीं लिखने है पर सिर्फ उसका फर्स्ट लेटर आपको लिखना है जैसे क से कबूतर तो हमें फिर से लिखना है यहाँ पे क से कबूतर फिर आपको लिखना है यहाँ फिर से क यानि कि फर्स्ट लेटर जो क है वो आपको लिखकर यहाँ सब्दा पूरा करना है उसी तरह से यहाँ पर भी क से कलम तो आप लिखोगे क से कलम क से कचुवा तो हमें लिखना है क क से कचुवा इस तरह से आपको आपकी बूप में लिखना है चलो, अब नेक्स्ट एक्टिविटी है शब्दों में से क पहचान कर सरकल बनाओ इन सरकल क, in the words देखो, यहाँ पे सब्द लिखे है एक्जम्पल के रूप में यहाँ दिया है कदम, तो उसमें क देखके हमें सरकल बनाना है उसी तरह से करण तो हम क जो देखेंगे, वहाँ पे सरकल बना देंगे बकरी, तो यह रहा क बीच में, तो उसमें सरकल बनाओ मह को तो ये रहा को तो इसमें हम सरकल बनाएंगे बस इस तरह से आपको आपकी बुक में मैंने जो आज वर्क करवाया वो वर्क आपको कंप्लीट करना है ये आपका होमवर्क रहेगा ठीके?